नमस्कार, आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं TCS INFOSYS के ऊपर। अब यहाँ इंपॉर्टेंट क्या है, सबसे पहली बात यहाँ पे इंट्राडे के अंदर काफी समय बाद मोर देन फाइव परसेंट की रैली देखी गई है। अब काफी लोग इसमें फंसे हैं काफी लंबे समय से, यानी करीब करीब आप मान के चलिए दो साल का टाइम करेक्शन हो चुका है इसमें। IT के अंदर उनका पैसा नहीं बना है। अगर किसी ने ऊपर नीचे करके अगर अपना एवरेज कम कर लिया है और बार बार उसने प्रॉफिट बुक किया है ऊपर की साइड में, तो वो तो प्रॉफिट बना के निकल गया। पर काफी लोग ऐसे हैं जो ऊपर वाली प्राइस पे पड़े हैं अभी भी, क्योंकि INFOSYS की हम बात करते हैं तो करीब करीब 1900 के अराउंड INFOSYS का ऑल टाइम हाई था एंड TCS की हम बात करते हैं तो ऑल टाइम हाई चार हजार रुपए के अराउंड है। वहां से ये शेयर अभी भी नीचे हैं दोनों ही। जहां पे INFOSYS की हम बात करते हैं तो काफी लोग ऐसे हैं जिन्होंने 1800, 1900 पे खरीदा होगा, काफी लोग ऐसे हैं जो 1400, 1500 रुपए के आसपास खरीदा होगा और काफी लोग ऐसे होंगे जो गिरावट में अभी 1200 के आसपास चला गया था वहां पे खरीदा होगा। अगर कोई 1800, 1900 के आसपास खरीदा है किसी ने और किसी ने अभी तक एवरेज नहीं किया है, अगर वही प्राइस है तो उनका अभी भी लॉस हो रहा है। किसी ने 1400, 1450 या 1500 के आसपास खरीदा है तो वो ब्रेक इवन पे है, ना उनका कोई प्रॉफिट हो रहा होगा कुछ खास या कुछ नहीं खास कुछ लॉस हो रहा होगा। और जिन्होंने 1200 के अराउंड खरीदा है उनका अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है अभी फिलहाल 16-17% का प्रॉफिट हो रहा है। और, और अभी कुछ दिन पहले साढ़े सत्रह, सेवनटीन पॉइंट फाइव रुपीज का पर शेयर पे डिविडेंड भी मिला था, तो वो लोग प्रॉफिट में है। तो यहाँ पे तीनों ही केस में क्या करना चाहिए ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे INFOSYS और TCS के अंदर, जिससे आपको एक कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा कि भाई अगर आपके पास नीचे वाली प्राइस पे है, अगर आप ब्रेक इवन पे हैं, अगर आप ऊपर वाली प्राइस पे, तो आपको क्या करना चाहिए, अभी आपको एक आइडिया लग पाएगा। जहां पे पूरा IT index ही तेज था, ऐसा नहीं है सिर्फ INFOSYS और TCS ही था। जो IT index है आज साढ़े चार परसेंट ऊपर बंद हुआ है एंड यहाँ पे मार्केट में उतनी रैली नहीं थी जितना IT index में था। मार्केट फिर भी 0.78% की तेजी दिखाई Nifty ने और यहाँ पे बैंक Nifty ने तो 0.35% की ही रैली दिखाई है। और जबकि आप IT index देखते हैं तो IT index में 4.45% की रैली दिखाई है इंट्राडे के अंदर, काफी बड़ी रैली है काफी दिनों बाद। तो यहाँ पे अब बेसिकली क्या है कि आज INFOSYS और TCS में क्या हो रहा था, जो भी सेल कर रहा था शेयर अपने, उनका आसानी से माल बिक रहा था, क्योंकि काफी लोग क्या करते हैं, काफी लोग तो उसी मतलब जैसे ही भाव का इंतजार करते हैं, मतलब जैसे ही भाव आता है वैसे ही वो देखते हैं कि भाई जो चौदह सौ, चौदह सौ पचास रुपए का किसी का भाव होगा मान लीजिए, और ये आज ये भाव आ चुका है INFOSYS में, तो वो तो काफी दिनों से इंतजार कर रहा होगा भाई मेरा भाव है मैं निकलूं। तो ऐसे लोग काफी होंगे जो 1350 वाले होंगे, 1400 वाले होंगे, जो सिर्फ अपने भाव का इंतजार कर रहे हैं और वो निकल गए। तो यहाँ पे काफी खाली हुए होंगे जो लोग फंसे हुए थे। और यहाँ पे जो होल्डिंग, मतलब अभी आप देखोगे जो दोनों शेयर है अब लगभग आज डेज आई पे क्लोज हुए हैं, तो इसका मतलब ये है कि पूरा माल जो रिटेल इन्वेस्टर का पूरा माल है वो लिया गया है किसी बड़े इन्वेस्टर ने। आप ये मान लीजिए कोई फंड हुआ या कोई बड़ा इन्वेस्टर हुआ जिन्होंने पूरा दबा के माल खरीदा है INFOSYS और TCS का। तो यहाँ पे मैं आपको यही समझाने वाला हूं, अगर आपने अभी तक अपना माल नहीं बेचा है नीचे वाली प्राइस पे या आपके पास अभी ऑलरेडी है तो आपको क्या करना चाहिए। तो यहाँ पे आप INFOSYS की बात करते हैं तो INFOSYS अभी भाव 1426 पे तो बंद हुआ है।
मेन प्राइस टर्निंग पे आ जाइए। प्राइस टर्निंग वाला कॉन्सेप्ट बहुत काम करता है Nifty 50 Stocks में, जिसमें क्या है, INFOSYS का प्राइस टर्निंग चल रहा है 24.7 का। अब यहाँ मीडियम से समझते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाया था, अगर वो वीडियो आपने देखा होगा तो आपको समझ में आ गया होगा कि Nifty 50 Stocks से आप 4 गुना पैसा कैसे बना सकते हैं 5 सालों के अंदर। अगर वो वीडियो आपने अभी तक नहीं देखा है तो लिंक मैंने डाल दिया है, उसमें मैंने बहुत ही क्लियर कॉन्सेप्ट बताया है Nifty 50 Stocks का। एक ये प्राइस टर्निंग का पूरा मेथड मैंने समझाया है कि कहाँ पे आपको ऐसे स्टॉक्स लेने चाहिए, कहाँ पे एवरेज करने चाहिए, कहाँ पे आपको सेल करने चाहिए। आप वो वीडियो देखोगे ना तो आपको काफी कुछ क्लियर होगा उस वीडियो के माध्यम से। तो यहाँ पे हम बात करते हैं फिलहाल, तो फिलहाल INFOSYS का प्राइस टर्निंग मैं देखता हूं तो यहाँ पे मीडियन आता है 25 और अभी कितना चल रहा है, करीब करीब 25 के आसपास आ चुका है। ये है 5 साल का मीडियन। 3 साल का देखता हूं, 3 साल का 29 है, अभी उसके नीचे ट्रेड कर रहा है करीब 15-16% के आसपास। 1 ईयर का देखता हूं, 1 ईयर का 27-28 है, उसके कंपैरिजन में भी 10% नीचे ट्रेड कर रहा है। तो यहाँ पे 5 ईयर का मीडियन पी लेना ज्यादा ठीक रहेगा। तो मैंने क्या बताया था, मैंने ये बताया था जो मीडियन होता है ना, मीडियन वाला प्राइस टर्निंग, वहां से 10-15% नीचे चला जाता है शेयर, वो बाइंग लेवल होता है। और ये आ गया था 21-22 के पी पे INFOSYS, तो वहां पे बाइंग लेवल था जब 1200 का रेट आ गया था। अभी ये बिल्कुल जो मीडियन इनका चल रहा है 5 ईयर का, उस पर आ चुका है। तो यहाँ तो बाइंग लेवल नहीं है, आप ये मान लीजिए। और यहाँ से जब सेलिंग लेवल होता है ना, तो सेलिंग लेवल होता है यहाँ से 10% ऊपर, यानी 25 का ये मीडियन बता रहा है। आप 5 ईयर का देख लो, ठीक है, या इन तीनों का एवरेज भी निकाल सकते हो, 5 ईयर, 3 ईयर और 1 ईयर, तो इसका एवरेज भी करीब करीब 26 का आएगा। जो एवरेज आ रहा है 25 या 26 जो भी आता है, उसके 10% ऊपर अगर आपको अच्छे प्रॉफिट में निकलना है तो करीब करीब आप ये मान के चलिए, अगर 25 का मीडियन ये आ रहा है तो इसके 10% आप प्लस करते हैं तो करीब आएगा 27.5, 28 के आसपास, यानी 28 के आसपास जब प्राइस टर्निंग आ जाए तो वो परफेक्ट लेवल होगा बेचने का, भले ही उसमें ईपीएस कुछ भी हो। EPS quarter on quarter basis पे जब रिजल्ट आएगा तो ईपीएस बढ़ेगा और कम होगा, ये सब चलता रहेगा। तो ईपीएस से मतलब नहीं है हमें, हमें प्राइस टर्निंग देखना है। अगर आपको सेल करना है 28, अगर ईपीएस मान लीजिए खराब आ गया तो फिर ऑटोमेटिकली ये प्राइस टर्निंग महंगा भी हो जाएगा, ये भी आपको समझना पड़ेगा। अगर ईपीएस अच्छा आ गया तो ये जो 25 का प्राइस टर्निंग है और अभी जो करंट प्राइस टर्निंग चल रहा है अभी सेम चल रहा है, तो ये current, current price turning automatically same भाव पे कम हो जाएगा, तो उसका बेनिफिट आपको एक अलग मिलेगा अगर सेम रेट रहती है। तो यहाँ पे आपको अभी मेरे हिसाब से अगर आप प्राइस टर्निंग वाले कॉन्सेप्ट से चलते हैं तो 10% नीचे लेना चाहिए, वो भाव तो चला गया, अभी बिल्कुल मिड में आ गया है। अगर आपको सेल करना है तो कम से कम यहां से अभी भी 10% की रैली बनती है यहां मीडियम पी के हिसाब से, यानी अभी भाव चल रहा है चौदह सौ छब्बीस रुपए। 1426 में अगर मैं 10% प्लस करता हूं करीब करीब 140 150 रुपए की वैल्यू आती है। अब ये वैल्यू 3 महीने में आएगी कि 6 महीने में आएगी कि 12 महीने में आएगी, ये कुछ कह नहीं सकते। बाकी मेरे हिसाब से मैं एक आइडिया दे सकता हूं, ये कोई कंफर्मेशन नहीं है कि ऐसा होगा ही, शायद मेरे हिसाब से ये 3 से 6 महीने के बीच में आ सकती है, क्योंकि 3 से 6 महीने के अंदर 2 क्वार्टर के रिजल्ट भी आ जाएंगे। अब वो 2 क्वार्टर के रिजल्ट पे भी डिपेंड करेगा, अगर वो रिजल्ट मान लीजिए इनलाइन आते हैं, थोड़े बहुत पॉजिटिव आते हैं, तो फिर ये तीन से छह महीने में आपको कम से कम ये सोलह सौ रुपए का रेट दिखा देगा, सिक्सटीन हंड्रेड या पंद्रह सौ अस्सी रुपए का रेट दिखा देगा। ये फंडामेंटली हम बात कर रहे हैं, ये कॉन्सेप्ट है, ये प्राइस ट्रेंडिंग वाला जो मैं बताया था आपको पहले, तो उस हिसाब से बता रहा हूं मैं आपको ये। तो यहाँ पे अगर रिजल्ट हल्के फुल्के खराब है तो उस हिसाब से अब ईपीएस कम हो जाएगा, तो प्राइस ट्रेडिंग भी इसका बढ़ जाएगा ऑटोमेटिकली। तो उस हिसाब से आप खुद वैल्यू निकाल लेना, भाई अभी के हिसाब से पंद्रह सौ अस्सी सोलह सौ रुपए की वैल्यू निकल के आती है, उस हिसाब से आप खुद वैल्यू निकाल के देखना कि एग्जैक्टली 28 के पी पे इसकी वैल्यू कितनी निकल के आती है, वहां पे आप सेल करो। तो ये तो एक वैसे कॉन्सेप्ट हो गया। और आपको लगता है कि नहीं यार मैं तो फंसा हुआ था काफी लंबे समय से, मैं कोई ग्रोथ स्टॉक लेना चाहता हूं, अब जंजाल में नहीं फंसना INFOSYS TCS, तो फिर ये रेट ठीक है, आप अगर निकालना चाहते हो मान लो तो आप इस रेट पे निकाल सकते हो। तो यहाँ पे 1450, 1460 के आसपास या 1500 रुपए के आसपास निकाल के आप ग्रोथ स्टॉक में जा सकते हो। तो ग्रोथ स्टॉक्स भी खूब है, IT के अंदर जाना है तो IT में भी है। इसके अलावा और कोई सेक्टर में कोई ग्रोथ स्टॉक हो, क्योंकि आपको तो पैसे कमाने से मतलब है, पैसा जहां बने वहां चल जाओ, कोई जरूरी थोड़ी INFOSYS में ही रहना है, तो उस हिसाब से आप देख सकते हो। अब बात आती है, ये तो हो गया अपना फंडामेंटली। अगर मैं टेक्निकल, टेक्निकली बात करता हूं तो टेक्निकल में ये है कि भैया जो ब्रेकआउट हुआ है, देखो ये एक आपको दिखाई दे रहा होगा, ये बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है चौदह सौ सत्ताईस अट्ठाईस का, उसके आसपास बंद हुआ है, उसके ऊपर भी चला गया था इंट्राडे में। तो ये तो ऐसा लग रहा है कि ये जो 1428 वाला लेवल है ना, ये तो ब्रेक हुआ है, ये तो टूटेगा। और ये इसको टूटने के बाद ये सीधे इसमें आता है 1510। अगर आप भाई 28 का प्राइस ट्रेडिंग से पहले बेचना चाहते हैं, मान लीजिए अगर आपका व्यू दो महीने का है या एक महीने का है, तो शायद मेरे हिसाब से ये पंद्रह सौ दस रुपए तक शेयर जा सकता है। तो वहां पे आप 1510 तक बेचेंगे तो आपका थोड़ा सा मुनाफा ज्यादा बढ़ जाएगा। तो 1510 तक आप चाहते हैं बेचना तो आप वहां बेच सकते हैं, ये इजी वे में जा सकता है। अगर मान लीजिए आपको एक स्टॉप मतलब 1430, 35, 40 के ऊपर क्लोजिंग हो जाएगा तो 1500 का लेवल तो ये दिखा देगा बहुत जल्दी। बाकी सपोर्ट की बात करते हैं तो सपोर्ट अब इसमें बड़ा हो चुका है। अब ये मान लीजिए 1350 का सपोर्ट है, क्योंकि 1350 को इसने काफी टाइम बाद क्रॉस किया है। 1350 पे ये बार बार घूम रहा था, अभी बीच में ये देखेंगे लेवल, ये देखो आप तेरह सौ सैंतालीस, तेरह सौ पचास, ये वाला लेवल इसको क्रॉस किया है। तो यहाँ पे जो, जो निकल के आता है स्टॉप लॉस आपका, या जो नीचे की साइड में, वो करीब सत्तर पिचहत्तर रुपए नीचे आ रहा है और ऊपर भी सत्तर पिचहत्तर रुपए का ही टारगेट बन रहा है, मतलब बिल्कुल मिड में खड़ा है ये चौदह सौ छब्बीस रुपए में। जितनी इसमें अपसाइड लगती है शॉर्ट टर्म में, उतनी ही डाउन साइड भी लगती है। तो यहाँ पे मेरे हिसाब से वापिस से 1350 का लेवल तो बड़ा मुश्किल है जाना, पर अभी कह नहीं सकते, क्योंकि IT पूरे इंडेक्स के अंदर, पूरे शेयर्स के अंदर आप देखोगे तो ऊपर नीचे जो अपसाइड और डाउनसाइड का लेवल है वो काफी ज्यादा है, काफी फ्लक्चुएट हो रहे हैं ये शेयर्स, जिस वजह से ये भी देखा जा सकता है। अब बात करते हैं, ये तो INFOSYS की बात हो गई, अब बात करते हैं TCS की। तो TCS में भी आपको यही कॉन्सेप्ट अपनाना है, पर TCS में सबसे पहले मैं आपको वही सेम स्क्रीनर से इसका प्राइस ट्रेडिंग वाला कॉन्सेप्ट समझा देता हूं। जैसे TCS में अभी प्राइस चल रहा है पैंतीस सौ पंद्रह रुपए का, अभी जो पैंतीस सौ पंद्रह रुपए का प्राइस चल रहा है, इसका प्राइस ट्रेडिंग अभी कितना चल रहा है 29.4 का। इसके कंपैरिजन में INFOSYS बहुत ही बढ़िया वैल्यू पे है, ये मान सकते हैं करीब करीब सत्रह अठारह percent, seventeen to eighteen percent नीचे चल रहा है। नॉर्मली टेन परसेंट नीचे चलता है, पर अभी ज़्यादा नीचे चल रहा है। अब दूसरा इसमें प्राइस टर्निंग पे आ जाते हैं। प्राइस टर्निंग जैसे फाइव ईयर का ट्वेंटी नाइन है, यानी बिल्कुल जो लेवल है मीडियम प्राइस टर्निंग ट्वेंटी नाइन उसके आसपास खड़ा है। सेम INFOSYS वाली कहानी है। थ्री ईयर का देखते हैं थर्टी टू का है, वन ईयर का देखते हैं ट्वेंटी नाइन थर्टी का, यानी वन ईयर थ्री ईयर और फाइव ईयर का आप निकालेंगे तो करीब इतना ही है। सेम कॉन्सेप्ट इसका हो गया कि दस परसेंट नीचे अगर प्राइस टर्निंग ये गिरता, ये गिरा हुआ था भी आपके सामने ही था शेयर इकतीस सौ बत्तीस सौ रुपए का लेवल बहुत समय तक, तो वो तो इसके नीचे वाला प्राइस हो गया, मतलब वो एक बाइंग लेवल हो गया। और यहां से अगर ये 32 के लेवल पे जाता है, यानी 32 के लेवल पे जाएगा तो शेयर का प्राइस हो जाएगा करीब करीब 3850 या 3900 के आसपास। जो जैसे ही 3900 के आसपास आएगा तो वो परफेक्ट सेलिंग लेवल होगा। फिलहाल ये इस साल की हम बात कर रहे हैं, ये परमानेंट बात नहीं है कि आप इसको 2024 में भी देख रहे हैं, 2025 में भी देख रहे हैं। ये फिलहाल बात है 6 से 12 महीने की। हम 12 महीने का आप टारगेट बता रहा हूं मैं आपको, या 6 महीने से 12 महीने का आप ले सकते हैं व्यू, क्योंकि ईपीएस में तो ग्रोथ आएगा ना, अगर 10-12 परसेंट से ग्रो करेगा तो फिर उस हिसाब से क्या होगा कि प्राइस टू अर्निंग ये ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा ईपीएस अगर बढ़ता है सेम शेयर की प्राइस पे। तो यहां पे फिलहाल इसमें तीन हजार नौ सौ रुपए का लेवल होगा परफेक्ट अब सेल करने का। अब ये लेवल सेल करने का नहीं है, पर आप फंसे हुए हैं काफी लंबे समय से और आपको पैसा फ्री करना है तो आप सोच सकते हैं, तो आप अपना पैसा निकाल सकते हैं। आप चाहते हो नहीं मैं तो ग्रोथ में लगाऊंगा, छह बारह महीने में कम से कम मेरे को बीस पच्चीस परसेंट रिटर्न मिले, तो फिर आप TCS से निकल के कोई हाई ग्रोथ वाली कंपनी पे जाओ जिसका ग्रोथ कम से कम 20, 25 परसेंट, थर्टी परसेंट का हो। रिटर्न ऑन इक्विटी TCS पे तो यहाँ मतलब TCS के रिटर्न ऑन इक्विटी पे आपको भरोसा नहीं करना है, 46 परसेंट का इसका कॉन्सेप्ट अलग है, वो कभी बाद में समझाऊंगा। तो करीब करीब रिटर्न ऑन इक्विटी 30-35 परसेंट का होगा तो शायद वो आपको शेयर और भी चीजें होती है और भी बेंचमार्क होते हैं। तो आप अगर हमारे यूट्यूब पे वीडियो देखेंगे, अगर हमने कोई हाई ग्रोथ पे बना रखा है वीडियो, अगर हमने कोई माइक्रो कैप पे बना रखा है तो हम रिसर्च करके बनाते हैं, तो शायद आप वो देखना चाहते हैं तो वो देख सकते हैं, पर रिकमेंडेशन नहीं है क्योंकि कोई भी स्टॉक कभी भी बिखर जाता है, उसका कोई गारंटी नहीं है। पर पूरी कोशिश करते हैं कि आपको कोई भी स्टॉक बताएं वो हॉनेस्टी के साथ बता रहे हैं, मतलब पूरा रिसर्च करने के बाद ही आपको बता रहे हैं, ऐसे नहीं बता रहे कुछ भी आलतू फालतू स्टॉक। तो यहाँ पे हम TCS की बात करते हैं तो TCS का आ, वैसे तो 3850, 3900 के आसपास ये फंडामेंटली एक सेलिंग लेवल होगा परफेक्ट। और हम टेक्निकल बात करते हैं मान लीजिए चार्ट के हिसाब से, तो चार्ट के हिसाब से ये देखो ये दोनों शेयर ब्रेकआउट के ऊपर बंद हुए हैं। ये शेयर भी जो है 3560 का भी एक लेवल है, वो क्रॉस करेगा तो इसको ब्रेकआउट होगा। 3560 के आसपास ये रुकेगा एक बार, फिर ये वहां अगर ये क्रॉस करता है 3560 वाला लेवल मान लीजिए आप, तो फिर ये लगभग करते करते ऊपर ये 3750 के आसपास आ रहा है। तो मेरे हिसाब से 3700 तक भी ये शेयर चल जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि आज जिन्होंने माल बेचा है उनका सबका माल लेके गया है, जिसने भी माल उठाया है सबका माल निकला है आसानी से, क्योंकि डेज आई पे जब शेयर बंद होता है ना और जब इतना वॉल्यूम होता है तो यानी काफी लोगों ने, जो फंसे हुए लोग थे, जो पैनिक में आ रहे थे, उन्होंने भर भर के माल बेचा है और पूरा माल जो है किसी ना किसी ने उठाया है बहुत बड़ी क्वांटिटी में, इसलिए ये डेज आई पे बंद हुआ है, ऐसा आप समझ सकते हैं। तो इस हिसाब से इन दोनों को शेयर्स को देख सकते हैं और यही कॉन्सेप्ट आप टेक महिंद्रा में लगा लीजिए, एचसीएल टेक में लगा लीजिए या कोई अदर IT stock में लगा लीजिए जो Nifty 50 का पार्ट है, तो इस हिसाब से आपको देखना चाहिए। सो आज का वीडियो यहीं पर होता है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहां भी हम लोग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते रहते हैं। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.